आपकी किताब का एक और सवाल। अब यहाँ पे देखो दो तरीके के लेबर हो गए ए और बी, तो अब यहाँ पे मिक्स निकल सकता है। और मिक्स में आपको पता है एक रिवाइज वाला भी पॉइंट आ जाता है जिसे हमें निकालना होता है। यहाँ पे आएगा हमारा स्टैंडर्ड आवर, रेट और टोटल। सर ये स्टैंडर्ड के हिसाब से, यहाँ पे आएगा एक्चुअल के हिसाब से आपका एक्चुअल आवर, रेट, टोटल, और एक निकाल लेंगे हम रिवाइज, रिवाइज स्टैंडर्ड आवर क्या होना चाहिए। चलिए सर, कहता है यहाँ पे क्वेश्चन में कि Cottage India Limited manufacturing a product direct labour, इसे डायरेक्ट लेबर भी बोलते हैं हम, कॉस्ट 120 पर यूनिट। कहता है भैया एक यूनिट का हमारा कॉस्टिंग जो आ जाता है per unit whose manufacturing involve 120 रुपए। बोलता है खर्चा 120 रुपए एक यूनिट का आता है। सर कैसे एक यूनिट का, यानी ये सारी डिटेल एक यूनिट बनाने की दी गई है। ए वर्कर काम करेगा 30 घंटे और 2 रुपए के हिसाब से ये, और बी वर्कर काम करेगा इसके हिसाब से ये, यानी एक यूनिट का हमेशा आपको स्टैंडर्ड एक यूनिट का ही देगा और एक्चुअल के हिसाब से उसे कन्वर्ट करके टेबल में डालना है। कहता है जी एक्चुअल हमने 100 यूनिट बनाए, तो 100 यूनिट अगर आपने बनाए तो स्टैंडर्ड के हिसाब से अगर एक यूनिट पे 30 रुपए ए लेगा, एक यूनिट पे अगर ए 30 यूनिट लेगा तो 100 पे कितना लेगा सर, 3000। एक यूनिट पे 20 लेगा तो बी 100 पे कितना लेगा, 2000। रेट में फर्क नहीं रहेगा, 2 रुपए और 3 रुपए, 6000। पहले आप ये बता दीजिएगा, और ये भी 6000। आप मुझे बता दीजिएगा किसी को दिक्कत है इस पॉइंट के अंदर जो मैंने डेटा बनाया है स्टैंडर्ड के लिए, तो आप पूछ सकते हैं। किसी को दिक्कत है इस डेटा को जो मैंने बनाया है यहाँ पे, मैं यहाँ पे थोड़ा सा समझा भी दूं। सर एक यूनिट बनाने में अगर आपके 30 रुपए लगते हैं तो मैं पूछता हूँ 100 यूनिट बनाने में कितने लगेंगे, क्योंकि हम मैनी एक्चुअल में कितना मैन्युफैक्चर कर रहे हैं 100। तो सीधी सी बात है भैया, 100 यूनिट बनाने के अंदर मल्टीप्लाई करो 30 से, तो इन सबको मल्टीप्लाई करके बना लिया।
एक्चुअल आवर तो हमेशा गिवन होगा आपको, लगभग लगभग बत्तीस सौ और उन्नीस सौ लगे ए और बी के, और सर ये डेढ़ रुपये में बात बन गई जो कि दो सोचा था, और ये चार रुपये में बात बन गई, यहाँ ज़्यादा लग गए। तो सर इसका टोटल आ गया हमारा अड़तालीस सौ और इसका टोटल आ गया छिहत्तर सौ, ये तो गिवन ही था। सर यहाँ यूनिट का टोटल है हमारा तीन और दो पाँच, और ये आ गया हमारा बारह हज़ार। यहाँ यूनिट का टोटल है सर इक्यावन सौ, यानी ज़्यादा तुमने भैया लेबर से काम घंटे ज़्यादा लगा दिए उसने, और इसका कॉस्ट है बारह हज़ार चार सौ। यानी आपको सीधा सीधा देख के आ, आ सकता है कि एडवर्स ही होगा। अब भैया इसने हमने बोले थे कि लेबर का ए वाला तीन हज़ार घंटे लिया और ये वाला इतने घंटे लियो, लेकिन इसने एक्चुअल तीन नहीं लिया, यानी इक्यावन सौ घंटे लगे, लेकिन इक्यावन सौ प्रपोर्शनेटली भी नहीं बांटे तो हम रिवाइज में निकाल लेंगे। इसका मतलब थ्री इस टू टू में इस इक्यावन सौ को बांट देने को, इस थ्री इस टू टू में स्टैंडर्ड के रेशियो में बांट देने को हम रिवाइज कहते हैं। तो थ्री इस टू टू में फटाफट बांट के दिखाइए, इक्यावन हजार, इक्यावन सौ को, इक्यावन सौ को किसमें बांटेंगे आप? थ्री इस टू टू में। अगर लास्ट आपने क्लास देखा होगा तो उसमें थोड़ा डिटेल में बताया था, तो इसको थ्री इस टू टू में बात बता दीजिए फटाफट से बांट के, ताकि हम आगे सवाल कर पाएँ। थ्री इस टू टू में जल्दी बताइए सर। तीन हजार साठ रुपये, ओहो तीन हजार साठ, अगला दो हजार चालीस, यानी दो हजार चालीस, तो ये तो टोटल सर इक्यावन सौ ही आएगा। चलिए सर एक एक करके निकालते हैं। Labour cost variance, labour cost variance में निकलेगा हमारा ए के लिए और बी के लिए। पहले फॉर्मूला लिख देना, एग्जाम में भी पहले फॉर्मूला लिखना। क्या होता है sir labour cost? Standard cost, यहाँ पर बोल सकते हो स्टैंडर्ड आवर इनटू में स्टैंडर्ड रेट माइनस में एक्चुअल आवर इनटू में एक्चुअल रेट, जो बताया था। और वैसे पूछा जाए तो मैं डायरेक्ट भी बता सकता हूँ सर, ये है और ये है चार सौ रुपये, लेकिन ए बी है तो सबका अलग अलग लेके बताना होगा एग्जाम में, ए का अलग बी का अलग। ए बी का भी मैं डायरेक्ट बता सकता हूँ सर, छः हज़ार और यहाँ पे आया अड़तालीस सौ, तो डायरेक्ट बताया जा सकता है, तो मैं डायरेक्टली ले लेता हूँ छः हज़ार माइनस अड़तालीस सौ। तो सर ये तो हमारा आ गया फेवरेबल, और फेवरेबल कितना आ गया सर ये ये बारह सौ का फेवरेबल रहा।
इसके बाद ये भी छः हज़ार का होना था खर्चा, लेकिन यहाँ पे हम छिहत्तर सौ कर बैठे तो ये हो गया हमारा सोलह सौ का आपका एडवर्स। दैट इज़ नेट में देखा जाए तो चार सौ रुपये हमारा एडवर्स में रहा, जो कि आप देखोगे यहाँ से यहाँ तक तो चार सौ का ही एडवर्स नज़र आएगा। इसके बाद लेबर रेट वेरिएंसेस देखें तो लेबर रेट वेरिएंसेस में आपका फॉर्मूला क्या होता है, स्टैंडर्ड रेट माइनस में एक्चुअल रेट इनटू में एक्चुअल आवर। तो सर ए के लिए भी निकालो और बी यहाँ तो करना पड़ेगा सर। ए के लिए अगर स्टैंडर्ड रेट की हम बात करें तो दो रुपये है और उसके वहाँ पे जो एक्चुअल में लिया वन पॉइंट फाइव है। तो सर ये तो फेवरेबल आ जाएगा। एक्चुअल आर जो लगा हमारा वो लगा बत्तीस सौ। बस फार्मूले फार्मूले पुट करने हैं तो पचास पैसे बत्तीस सौ यानी सोलह सौ रुपये हमारे यहाँ फेवरेबल रहा। बी की बात करें तो हमारा स्टैंडर्ड तीन लगना चाहिए, भैया तुमने लगा दिए चार रुपये, वहाँ से चेक करते जाएंगे टेबल से, यहाँ से चार, और आवर जो लगे वो लगा दिया आपने सर उन्नीस सौ, यानी आवर तो बचा लिए लेकिन पैसा ज़्यादा दे दिया, तो एक रुपये ये उन्नीस सौ आ गए। उन्नीस सौ जो था ये हमारा, ये क्या था सर, ये उन्नीस सौ हमारा आएगा एडवर्स, उन्नीस सौ आ गया हमारा एडवर्स। अल्टीमेटली देखा जाए तो तीन सौ एडवर्स आ गया है, जबकि चार सौ होना चाहिए था हमारा, चार सौ नहीं आएगा, जबकि होना नहीं चाहिए, आएगा। चलिए सर अगले पॉइंट पे चलते हैं सर। लेबर के बाद हमारा क्या आएगा, efficiency variance. Labour efficiency variance थोड़ा शॉर्ट ले रहा हूँ। फॉर्मूला कहता है सर, क्या फॉर्मूला कहता है, अब एफिशिएंसी में आवर आ जाएगा, स्टैंडर्ड आवर माइनस में एक्चुअल आवर और इनटू में स्टैंडर्ड रेट। चलिए सर ए के लिए निकाल लेते हैं। स्टैंडर्ड आवर कितना है, तीन हज़ार, और बी के लिए भी स्टैंडर्ड आवर क्या था, तीन हज़ार। यहाँ पे एक्चुअल लगा कितना भैया, बत्तीस सौ, ज़्यादा लगा दिए तुमने। यहाँ पे एक्चुअल कितना लगा भैया, उन्नीस सौ, नहीं ये दो हज़ार है, ये दो हज़ार है, ये दो हज़ार है, और इन दोनों को मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे स्टैंडर्ड रेट दैट इज़ है टू और थ्री, तो जवाब आ जाएगा हमारा क्या आएगा यहाँ, बत्तीस सौ, दो सौ रुपये माइनस का तो चार सौ रुपये आपका एडवर्स। यहाँ पे सौ रुपये बच गए तो यहाँ पे तीन सौ रुपये फेवरेबल, तो देखो यहाँ पे सौ रुपये हमारा एडवर्स आ गया। चेक करने का तरीका, क्योंकि इन दोनों को मिला के ही तो ये बना है, तो सौ और तीन सौ देखो चार सौ एडवर्स आ गया। यहाँ तक मेरे हिसाब से आपको डाउट होना नहीं चाहिए, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ नाम मात्र फॉर्मूला यूज़ कर रहा हूँ। देखिए डाउट क्रिएट करने के लिए बहुत सारा डाउट है और समझने के लिए सिंपल सी पता चल रही होगी, फिर भी मैं पूछ लेता हूँ। मैंने जल्दी जल्दी ज़रूर किया है क्योंकि मैं बोल रहा हूँ कि सेम है, ज़्यादा फर्क नहीं है। यहाँ तक कोई डाउट है तो बताइए आप।
यहाँ तक कोई डाउट है तो बताइए, फिर हम मिक्स और आ, अगला हम निकाल लेंगे, नो डाउट। इसके बाद हम क्या निकालेंगे, लेबर मिक्स वेरिएंस निकाल लेंगे। लेबर मिक्स वेरिएंस के बाद हमारा जो अगला रहेगा वो रहेगा हमारा यील्ड वेरिएंसेस, ठीक है। यानी सर फर्दर दो पार्ट और निकल जाएंगे यहाँ पे, एक निकालेंगे labour mix variance, mix variance. Sir labour mix variance का फॉर्मूला क्या कहता है, बड़ी सीधी सी बात है, लेबर मिक्स वेरिएंस कहता है कि आपका रिवाइज स्टैंडर्ड आवर माइनस में एक्चुअल आवर और रेट तो आपका स्टैंडर्ड रेट ही आना है। आप चेक कर सकते हैं फॉर्मूले को, चेक करिए फॉर्मूले, मैंने अभी अभी लिखवाया है आपको सर, अभी अभी लिखवाया है। मेरा फॉर्मूला शीट कहाँ है, ये रहा। क्या कहते हैं, revise standard hour actual hour into में रेट, ठीक है। चलिए सर आप सामने फॉर्मूला रख के करिएगा, ज़्यादा मज़ा आएगा। अब किसके लिए निकाल लें, ए के लिए निकाल लें और बी के लिए निकाल लें। तो रिवाइज वाला कॉलम ये है, तो आवर तीन हज़ार साठ और दूसरे का दो हज़ार चालीस, माइनस में एक्चुअल आवर कितना लगा दिया भैया तुमने, एक्चुअल लगा दिया आपने बत्तीस सौ, ज़्यादा लगा दिया, और यहाँ एक्चुअल उन्नीस सौ, यहाँ कम लगाया। इंटू किससे करें सर, इंटू यहाँ पे हो जाएगा हमारा दो रुपये और तीन रुपये। जल्दी जल्दी बता दीजिए क्या आता है, तीन हज़ार साठ और बत्तीस सौ, तो डिफरेंस आ जाता है सर हमारा दो सौ, एक सौ चालीस इंटू दो तो चौदह अट्ठाईस, दो सौ अस्सी रुपये का आपका ये एडवर्स आ जाता है। यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है कितने का सर, एक सौ चालीस इंटू तीन तो चौदह चार बयालीस, चार सौ बीस रुपये का ये फेवरेबल आ जाता है, जिसकी वजह से हमारा यहाँ पे फेवरेबल निकल के आ रहा है। कितने का फेवरेबल निकल के आया बताइए, माइनस करके फेवरेबल आगे यहाँ निकालेंगे चार सौ बीस, अरे चार सौ बीस तो मैंने ही बता दिया, चार सौ बीस माइनस दो सौ अस्सी टोटल बता दीजिए। मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ labour yield variance, yield variance sir labour yield variance में क्या था, एक सौ चालीस फेवरेबल। सर यील्ड में क्या था हमारा, यील्ड में था स्टैंडर्ड से स्टैंडर्ड को कंपेयर करो, तो यानी सर यहाँ पे था हमारा, आप देखेंगे मैंने क्या कहा था कि स्टैंडर्ड से स्टैंडर्ड को कंपेयर करो, इसका मतलब सर जिस प्रकार material standard quantity revise standard, ऐसे ही स्टैंडर्ड आवर रिवाइज, और इनटू में तो हमारा स्टैंडर्ड आवर रहेगा ही रहेगा। तो बड़ी सीधी सी बात है।
तो स्टैंडर्ड को कंपेयर करते हैं तो ए के लिए यानी standard hour minus revise standard hour into में स्टैंडर्ड रेट। बड़ी सीधी सी बात है फॉर्मूले की। चलिए अब अप्लाई करते हैं फॉर्मूला ए और बी के लिए। ए में स्टैंडर्ड आवर कितना है सर? तीन हज़ार और दो हज़ार। सर ये सारे एग्जाम में आए हुए हैं, देखो मैंने पहला भी निकाल लिया, ये भी निकाल लिया, रेट वेरिएंस भी, एफिशिएंसी वेरिएंस भी, अब मिक्स वेरिएंस भी हो गया। चार पूछा था, हम एक्स्ट्रा निकाल रहे हैं क्या? हाँ देखो क्वेश्चन में यील्ड पूछा नहीं था लेकिन हम निकाल रहे हैं, कोई बात नहीं, निकाल देते हैं। माइनस रिवाइज कितना है? तीन हज़ार साठ माइनस दो हज़ार चालीस, ये एक्स्ट्रा है, कहीं आप इसे आंसर में ढूँढने ना लगना। स्टैंडर्ड रेट क्या है? दो और तीन। सर फटाफट बता दीजिए मल्टीप्लाई करके। छः इंटू दो एक सौ बीस एडवर्स, और ये चालीस, चालीस इंटू तीन ये भी एडवर्स, चालीस इंटू तीन एक सौ बीस एडवर्स, तो यानी दो सौ चालीस एडवर्स। तो सर इन दोनों को अगर हम मिलाएंगे तो कहीं जाके हमारा आ, कौन सा बन पाएगा? एफिशिएंसी वेरिएंस। एफिशिएंसी नहीं था हमारा, क्या था? हम्म, एफिशिएंसी बन पाएगा। तो दो सौ चालीस एडवर्स और एक सौ चालीस फेवरेबल, तो देखोगे सौ ही आएगा जो कि ये बन रहा है। आप बताइए इस क्वेश्चन में, बस फॉर्मूला बेस्ड है, मैं अगेन कहूंगा किसी को डाउट है तो बताइए, कोई डाउट है क्या? हाँ जी बताइए सर, कोई डाउट? नो डाउट। तो हम आज की क्लास यहीं पे, जो तीसरी क्लास है यहीं पे एंड कर रहे हैं, क्योंकि इसके बाद एक और क्लास आ जाती है। अगली क्लास थोड़ा सा मैं ज़्यादा टाइम चाहिए, इसलिए मैं सवा दस से स्टार्ट कर रहा हूँ। सवा दस से मैं साढ़े ग्यारह बारह तक लेके चलूँगा कि लंबी लंबी क्लास में जल्दी ख़त्म करके ख़त्म करते हैं, ठीक है ना। तो कल वाली जो क्लास होगी वो सवा दस बजे होगी। क्लियर? लेबर लास्ट फार्मूला बता दो। लेबर का लास्ट बोल रहे हो ना आपका, आ, लेबर का लास्ट एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, मैंने इसलिए नहीं लिखा, एक क्वेश्चन मैंने आपको दे दिया क्योंकि आइडल टाइम वाला अभी तक क्वेश्चन आया नहीं है। आइडल टाइम वाला आएगा, आप फॉर्मूला पूछोगे तो मैं तो कहूँगा सर आइडल टाइम इनटू में स्टैंडर्ड रेट। और सर आइडल टाइम क्या होता है? आइडल टाइम होता है आपका कि आपने कितना टाइम खराब किया, तो आपने एक्चुअल आवर और माइनस में टाइम टेकिंग, टाइम टेकिंग या एक्चुअल टाइम टेकिंग, तो जो भी माइनस में आएगा वो आ जाएगा आइडल टाइम। तो ये फॉर्मूला जब क्वेश्चन आएगा तभी मैं लिख दूंगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है ना। कोई दिक्कत कोई परेशानी बताइए।